CM की प्रेरणा से एक विशेष पहल पर जिला Hamirpur के आंगनवाड़ी केंद्रों में 6 माह से 1 वर्ष तक के सभी बच्चों को हर हफ्ते रागी का चूरमा और 1 वर्ष से 3 वर्ष तक के बच्चों को देसी घी एवं रागी के लड्डू दिए जा रहे हैं। इनके अलावा कुपोषण के शिकार 6 वर्ष तक की आयु के बच्चों को भी ये लड्डू दिए जा रहे हैं। कुपोषित बच्चों को ये लड्डू हफ्ते में 2 बार दिए जाएंगे। मोटे अनाज की महत्ता को देखते हुए CM Sukhvinder Singh Sukhu के गृह जिला Hamirpur में इस नई मुहिम की अभिभावकों ने भी जमकर सराहना की है।
मेरी बेटी दुर्बोड़ आंगनबाड़ी में पढ़ने के लिए आती है। जिला प्रशासन डीसी Hamirpur ICDS के अंतर्गत बच्चों को रागी के लड्डू उनके पोषण के लिए दिए जा रहे हैं। इसके अंतर्गत अगर इसमें और भी चीज़ें उनके पोषण के लिए जोड़ी जाएं तो वो मतलब उनके लिए अच्छा रहेगा। तो हम चाहते हैं कि आगे मतलब इनके लिए इनकी डाइट में और भी कुछ ऐसे ही साथ में जोड़ा जाए। ये बहुत अच्छी पहल है।
6 से 3 साल का मेरा बच्चा जो है आंगनबाड़ी केंद्र नारायण में आता है। इस बार WCD विभाग से, जो आंगनबाड़ी वालों का विभाग है, उनके द्वारा रागी के लड्डू की आंगनबाड़ी केंद्रों में पहल की गई और मेरा जो बेटा है आंगनबाड़ी में आज आया हुआ है। रागी के लड्डू मेरे बेटे को हफ्ते में एक बार, मतलब हफ्तों में 4 हफ्तों में दिए जाएंगे। और मैं बहुत बहुत प्रशासन का धन्यवाद करती हूँ कि जिन्होंने रागी के लड्डू की ये पहल जो शुरू की है और आगे भी आंगनबाड़ी केंद्रों में ऐसे पोषाहार आते रहें। मैं जिला प्रशासन का और सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ कि ये जो रागी के लड्डू है बच्चों की सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है। और ऐसे मतलब जो भी रोग रागी के लड्डू ऐसी चीज़ें जो है वो प्रशासन को ऐड करनी चाहिए। मैं अपने विभाग WCD और प्रशासन का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।
मेरा बेटा नारा के आंगनबाड़ी में आता है, नारा केंद्र के आंगनबाड़ी में आता है और यहाँ पर जो लड्डू मिल रहे हैं वो हमारे बच्चों के लिए, हमारे बच्चों की सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं। और हम सब यही चाहते हैं कि ये हर हफ्ते मिलते रहे और इस सरकार से यही निवेदन है कि इससे भी अच्छा अच्छा और बच्चों को दिया जाए, सब सुविधाएं दी जाए बच्चों को, ताकि बच्चे अच्छे से यहाँ पर आके खेले, पढ़ाई हर सब कुछ कर सके। सरकार से बस यही निवेदन है कि सब कुछ बच्चों के लिए अच्छा किया जाए और जो चला हुआ है, जो हो रहा है स्कूलों में, आंगनबाड़ियों में, वो सब कुछ अच्छा है और बच्चे अच्छे से खेल रहे हैं।